हेलो दोस्तों, Let's Crack it में आपका स्वागत है और New India Samachar Magazine का इशू नंबर नाइन आप लोगों के सामने एक से लेकर के पंद्रह November 2021 का ये मैगज़ीन यहाँ पर है, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखिए नौ यहाँ पर इशू जो हैं वो कवर करा दिए गए हैं, तो इनको भी ध्यान में रखिए कि ये चीज़ें धीरे धीरे कवर हो रही हैं। उसके बाद ये लाइक, शेयर और सब्सक्राइब आप यहाँ पर ज़रूर से कर दीजिएगा। और पहली जो न्यूज़ यहाँ पर आपके काम की आती है वो ये है कि good Samaritans to be rewarded for taking road accident victim to the hospitals. तो जैसे रोड एक्सीडेंट में आपके जो विक्टिम्स हैं यहाँ पर, उनको अगर आप हॉस्पिटल लेकर के जाते हो तो आपको अवार्ड यहाँ पर देने की बात की है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से माने तो उन्होंने एक टारगेट यहाँ पर रखा है कि जो रोड एक्सीडेंट के नंबर हैं या फिर इंजरीज़ हैं या फिर जो लोग मरे हैं उनको 2030 तक आधा करना है, ठीक है। तो रोड एक्सीडेंट के केसेस आधे हो जाने चाहिए। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है कि आप तो 2030 तक करोगे, हम 2025 तक करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो जो रोड एक्सीडेंट के केसेस हैं 2025 तक हम उनको आधा कर देंगे, ये बात हमारी सरकार की। तो दोनों टारगेट याद रखने हैं, 2030 तक, 2025 तक, ओके। तो इस सभी को देखते हुए अपना जो मोटर व्हीकल एक्ट है 2021 वो भी यहाँ पर लॉन्च किया गया। उसके अंदर रूल्स भी स्ट्रिक्टर रखे गए ताकि रोड एक्सीडेंट के केसेस वो कम किए जा सकें। अब देखो इन्होंने यहाँ पर ये कहा है कि ministry and road, ministry of road and transport has announced cash incentive to people who take seriously injured people to the hospitals. Cash prize यहाँ पर देने की बात हो रही है अगर इंजर्ड लोगों को अगर आप हॉस्पिटल ले गए with in the golden hour. तो ये गोल्डन आवर क्या होता है? गोल्डन आवर आप देखो कि एक्सीडेंट होने के एक घंटे बाद तक का जो पीरियड होता है उसको गोल्डन आवर कहते हैं, जब विक्टिम के बचने की संभावनाएँ ज़्यादा होती हैं, यानी कि आ, उसको मौत के मुंह से निकालने की संभावनाएँ ज़्यादा होती हैं, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। तो उस पीरियड को, उस एक घंटे को गोल्डन आवर कहा जाता है, ओके। और पाँच हज़ार रुपये का प्राइस यहाँ पर देने की बात है। सर्टिफिकेट भी यहाँ पर दिया जाएगा उनको, गुड समैरिटन का जो है वो टाइटल भी यहाँ पर दिया जाएगा। और ये जो आपका अवार्ड है ये पाँच बार दिया जा सकता है एक साल में मैक्सिमम, ठीक है। तो मैक्सिमम एक साल में पाँच बार दिया जाएगा। और टोटल अगर हम देखें तो टेन नेशनल लेवल अवार्ड्स भी यहाँ पर दिए जाएंगे, उसमें आपकी एक लाख रुपए की प्राइज़ मनी भी यहाँ पर दी जाएगी in the name of good Samaritan, ठीक है। तो इस तरीके से आप भी जो है वो जो इंजर्ड लोग हैं रोड एक्सीडेंट के, उनके लोगों की मदद कर सकते हैं ताकि इस तरीके के जो प्राइजेज़ हैं वो भी आपको मिल सके, और वैसे भी ये आपका काम यहाँ पर बनता है, ठीक है। उसके बाद government achieve target of opening eight three zero zero, तो एट थाउजेंड थ्री हंड्रेड जन औषधि केंद्र बिफोर द डेडलाइन. तो ये आपकी जन औषधि केंद्र यहाँ पर खोलने की बात हो रही है। जन औषधि केंद्र के अंदर जो मेडिसिन है वो अफोर्डेबल प्राइस पर गरीब लोगों को प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो सस्ती दवाइयाँ यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलती हैं। टारगेट था कि 2022 तक हम आ, आठ हज़ार तीन सौ जो यहाँ पर जन औषधि केंद्र बना देंगे 2022 तक, लेकिन उससे पहले ही हमने यहाँ पर जो है वो तैयार कर लिया है, ठीक है। तो हमने अब इस टारगेट को बढ़ा दिया है, हमने कहा है 2024 तक दस हज़ार कर देंगे इनको और ये भी आराम से हो जाएंगे, ठीक है। क्योंकि आप देखो कि कुल सत्रह सौ और हमें भारतीय जन औषधि केंद्र यहाँ पर खोलने हैं, ओके। तो छः महीने पहले ही हमने इस डेडलाइन को पूरा कर लिया और ये काफ़ी अच्छी बात यहाँ पर हो जाती है। India became first country in the world to start commercial production of nano urea. Nano urea liquid जो है वो यहाँ पर तैयार किया गया इफ्को के द्वारा। इफ्को जो कि एक फर्टिलाइज़र मैन्युफैक्चरिंग कंपनी यहाँ पर है, उनके द्वारा नैनो यूरिया यहाँ पर जो है वो जो है डेवलप किया गया था और इसको यहाँ पर अब पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट किया जाने लगा है, ठीक है। तो अलग-अलग जगहों पर हम इसका कमर्शियल प्रोडक्शन भी स्टार्ट कर चुके हैं और आप देखो कि दीपावली के दिन हमने सौ टन के करीब यहाँ पर जो है वो नैनो यूरिया लिक्विड फर्टिलाइज़र आपकी श्रीलंका को भेजे, ठीक है। श्रीलंका को भेजे क्यों? क्योंकि श्रीलंका ने कहा है कि हम ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे। वो इन ऑर्गेनिक फार्मिंग को पूरी तरीके से मना कर रहे हैं। अभी ऑर्गेनिक फार्मिंग में नैनो यूरिया काफ़ी ज़्यादा सहायक सिद्ध हो सकता है, ठीक है। तो इन सबको देखते हुए ये सारे काम किए जा रहे हैं। आप देखो till now India has produce more than five million bottles of nano urea. Nano urea की पाँच मिलियन बॉटल से ज़्यादा यहाँ पर हमने तैयार कर दी हैं। इस तरीके की बॉटल्स यहाँ पर तैयार की जा रही हैं नैनो यूरिया की। उसके बाद गवर्नमेंट ने सेटअप की हैं seventy five new science technology and innovation hub for S C and S T, ठीक है। तो इसमें कुछ खास न्यूज़ नहीं है। इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप की कल्चर को बढ़ाने के लिए सब काम किए जा रहे हैं। S C and S T community के लिए seventy five science technology and innovation hub across the country यहाँ पर ओपन किए गए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान में रखो। In the last two years twenty S T I hubs यहाँ पर तैयार किए गए थे और अब हमने यहाँ पर सेवेंटी फाइव जो हैं वो तैयार किए हैं। उसके बाद women transforming India award will be given to seventy five women entrepreneurs. तो ये जो अवार्ड है वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड्स, ये यहाँ पर देने की बात की जा रही है। और ये जो अवार्ड हैं ये बेसिकली प्रोवाइड किए जाएंगे बाय नीति आयोग। और नीति आयोग का अपना एक प्लेटफॉर्म है जिसको कहते हैं women entrepreneurship platform, W E P. ये प्लेटफॉर्म दो हज़ार अट्ठारह में लॉन्च किया गया था, ठीक है। इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए ये अवार्ड यहाँ पर दो हज़ार अठारह से दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर याद रखो। पिछहत्तर ईयर इंडिपेंडेंस के होने वाले हैं और पिछहत्तर वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप हमने यहाँ पर उनको यहाँ पर चूज़ किया है, उनको अवार्ड देने की बात यहाँ पर चल रही है। उनके नॉमिनेशन के लिए वेबसाइट वगैरह भी दी गई है। उसके बाद हंड्रेड करोड़ का जो वैक्सीनेशन है वो हमने पूरा कर लिया है, ओके। तो ये बहुत ही एक माइलस्टोन जो अचीवमेंट है वो हमारी यहाँ पर हो जाती है कि इस तरीके के टारगेट्स हमने अचीव किए हैं। इंडिया की जो एक्सपोर्ट हैं वो हंड्रेड बिलियन डॉलर्स क्रॉस कर गए हैं फॉर द फ़र्स्ट टाइम, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इंडिया के एक्सपोर्ट्स यहाँ पर हंड्रेड बिलियन डॉलर क्रॉस किए हैं। कोविड नाइन्टीन के दौरान हमने पूरी दुनिया को बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर एक्सपोर्ट की, related to the medical equipment और अदर सप्लाईज लाइक पीपी किट वगैरह। For the first time the central government ने टारगेट रखा है कि जो फाइनेंशियल ईयर 2021-22 है उसमें 400 बिलियन डॉलर का हमारा एक्सपोर्ट रहेगा। ये जो 100 बिलियन का एक्सपोर्ट है ये क्वार्टरली दिखाया गया है, ठीक है। तो क्वार्टरली के हिसाब से अगर आप यहाँ पर देखें चार सौ बिलियन का टारगेट यहाँ पर रखा गया। ओके, इंडिया का जो टोटल एक्सपोर्ट है वो 101 बिलियन डॉलर रहा जुलाई से सितंबर क्वार्टर के बीच में। जुलाई, अगस्त, सितंबर, तीन महीने का एक क्वार्टर यहाँ पर आपका बनता है, उसमें आपका 101 बिलियन का रहा, ठीक है। तो हमारा टारगेट है कि इसको पूरे साल में आपको चार से गुणा करनी पड़ेगी, इसका मतलब है कि लगभग 400 बिलियन का एक्सपोर्ट टारगेट हमने यहाँ पर रखा है, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आप यहाँ पर ध्यान में रखो। अगर हम देखें अप्रैल से सितंबर के बीच में, यानी कि अगर आप हाफ ईयरली देखें तो हाफ ईयरली आपके जो टारगेट है वो यहाँ पर आपका 197 बिलियन के करीब है। ओके, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए। ओके, तो ज़्यादा डाटा नहीं, लेकिन ये टारगेट आपको यहाँ पर याद रखना है कि 400 बिलियन का टारगेट हमारा यहाँ पर है। Export of agriculture products and processed food in spite of Covid due to the far sighted policy of the central government committed to the welfare of farmers, export of six thousand four hundred eighty five, data याद रखने की ज़रूरत नहीं है, million in April to August two thousand twenty। मतलब कुल मिला के जो एग्रीकल्चर के एक्सपोर्ट हैं गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के कारण उनको भी काफ़ी भारी मात्रा में जो है वो एक्सपोर्ट यहाँ पर किया गया और प्रोसेस्ड फूड में भी यहाँ पर अच्छी बढ़ोतरी देखने के लिए मिली है। ओके, तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। उसके बाद step towards self reliant India through one district one product. देखिए एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर अपना एक प्रोडक्ट कुछ ऐसा ज़रूर होता है जो कि यूनिक होता है। जैसे उड़ीसा के अंदर कंधमाल डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर कंधमाल हल्दी उगाई जाती है, ठीक है, तो वो हल्दी पूरे विश्व में यहाँ पर जानी जाती है। तो उस डिस्ट्रिक्ट का उस प्रोडक्ट को उठाया जाए और इस तरीके से सेल्फ रिलायंट इंडिया यहाँ पर बनाया जाए। ओके, तो उसकी बात यहाँ पर हो रही है और ये सब काम करेगा आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंदर में। और दूसरी स्कीम है P M F M E scheme, ठीक है, micro food industries upgradation scheme. Okay, तो इसके अंदर में आपका वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट का जो एक इनिशिएटिव है वो इसके अंदर में लिया जाता है। ओके, तो considering the immense potential in the field of food processing, one district one product scheme लो है वो लॉन्च की गई। Under this scheme financial assistance provide की जाएगी जितने भी ऐसे सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं या फिर ऐसे जो लोग हैं जो वर्क कर रहे हैं in the food processing industries, उनको इक्विपमेंट देने के लिए सब काम किया जाएगा। ओके, तो पूरे इंडिया में अगर आप देखें पिछहत्तर स्टेट हैं, सात सौ सात डिस्ट्रिक्ट्स हैं, उन सात सौ सात डिस्ट्रिक्ट के अपने प्रोडक्ट हो गए, सात सौ सात प्रोडक्ट यहाँ पर चूज़ किए गए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है, बाकी ये सब नहीं पढ़ना।
उसके बाद इंडिया के जो एक्सपोर्ट हैं डिफेंस इक्विपमेंट में, अब हम 84 कंट्रीज़ को अपने जो डिफेंस इक्विपमेंट हैं उनको एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी है। हम पहले क्या था कि दुनिया के सबसे बड़े आर्म इम्पोर्टर के नाम से जाने जाते थे, रिकॉग्नाइज़ किए जाते थे, लेकिन अब जो है वो हम डिफेंस प्रोडक्ट के एक्सपोर्टिंग मार्केट यहाँ पर बन करके उभर रहे हैं। ओके, इंडिया के जो डिफेंस एक्सपोर्ट हैं वो 2014 के लेवल में 2020 तक 300 से ज़्यादा परसेंटेज से बढ़े हैं, यानी कि 300 परसेंट यहाँ पर आपके डिफेंस एक्सपोर्ट बढ़ा है। ओके, देखिए आप 1900 करोड़ रुपए का यहाँ पर हम करते थे, लेकिन अभी बढ़ करके लगभग चौरासी सौ करोड़ रुपए का हमारा जो एक्सपोर्ट सेक्टर है डिफेंस प्रोडक्ट का वो यहाँ पर बना हुआ है। Okay, we are giving preferences to the best class indigenous defence product. हम इनको यहाँ पर आप देखें एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इसके अंदर में आ जाते हैं Tejas, Arjun, M K one A tank, Dhanush cannon और ये सब चीज़ें यहाँ पर आ जाती हैं। पिनाका रॉकेट सिस्टम अपने पास है। ओके, तो ये सब चीज़ें हम यहाँ पर आपके एक्सपोर्ट कर रहे हैं। टू डिफेंस कॉरिडोर्स, एक तमिलनाडु में, एक उत्तर प्रदेश में बनेगा। उत्तर प्रदेश में जो बन रहा है उसके छः नोड यहाँ पर हैं और इन सभी को यहाँ पर इस तरीके से मैन्युफैक्चर भी किया जा रहा है। India's giant leap in the space, तो स्पेस सेक्टर के अंदर इंडिया की जो छलांग है उसको यहाँ पर बताया जा रहा है। और इंडिया जो है वो हम 2014 में देखें तो ऑन एन एवरेज दो स्पेस क्राफ्ट हम यहाँ पर छोड़ते थे, ठीक है, पूरे साल में। लेकिन 2020 में अगर हम देखें, 2020-21 में देखें तो अभी हम लगभग पाँच एयरक्राफ्ट छोड़ देते हैं हर साल, ठीक है। और ये हम देखें तो हमें इन सब चीज़ों को और भी बढ़ाना है। Setting a record in the last seven year, last seven year में हम ऑन एन एवरेज जो फाइव एयरक्राफ्ट यहाँ पर छोड़ने लगे हैं। ओके, तो अलग-अलग जो रिफॉर्म्स भी यहाँ पर लिए जा रहे हैं। It has been possible through progressive space leading reform super powers, space reforms programmes missions. India ने बहुत सारे जो फीदर्स हैं अपनी कैप में डाले, like satellite into the orbit of Mars, Mars के लिए मॉम मिशन है आपका, ठीक है, मार्स ऑर्बिटल मिशन है आपका, और भी मंगलयान मिशन यहाँ पर लॉन्च किए गए हैं और बहुत सारे सैटेलाइट्स, लगभग 104 सैटेलाइट हमने यहाँ पर एक साथ छोड़े, वो सब हमारे माइलस्टोन्स हैं। साथ ही साथ प्राइवेट सेक्टर के इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने के लिए, उनके पार्टनरशिप को बढ़ाने के लिए और न्यू जॉब्स क्रिएशन के लिए यहाँ पर हमने इंडियन स्पेस एसोसिएशन भी ओपन किया, ठीक है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। थोड़ा सा दिया गया था इसलिए थोड़ा ही देख लेंगे। Space reforms approach based on four pillars, four pillars के ऊपर ये हमारा जो स्पेस रिफॉर्म्स हैं वो यहाँ पर बने हुए हैं। Freedom of innovation to the private sector, private sector को इनोवेशन के लिए बिल्कुल नहीं रोकना है। Role of government as an enabler, enabler के रूप में गवर्नमेंट का रोल रहना चाहिए। To prepare the youth for the future, future के लिए यूथ को जो है वो प्रिपेयर करना है और स्पेस सेक्टर को as a resource for progress उसके लिए तैयार रखना है। India's space super powers, ISRO का अपना P S L V C forty five यहाँ पर आपका लॉन्चिंग व्हीकल है और carried on the mission of three different orbit in a single flight, एक सिंगल फ्लाइट में तीन डिफरेंट ऑर्बिटर्स के लिए मिशन ले जाया जा सकता है। ओके, इंडिया ने लॉन्च किए G sat eleven, G sat twenty nine high speed communication satellite थे, ठीक है।
और इसरो ने यहाँ पर क्रिएट किया वर्ल्ड रिकॉर्ड 104 सैटेलाइट्स को एक साथ यहाँ पर छोड़ा, उसमें से एक जो है वो आपकी अमेजोनिया वन भी थी ब्राज़ील की। और हमारे पास अपना जो है वो नेविगेशन सिस्टम भी है जिसको कहते हैं नाविक। तो ये चीज़ें याद रखनी है। फिर empowering the nation with Swadeshi. Swadeshi का मतलब ये जो आपका मेन आर्टिकल था, अगर आप देखें यहाँ पर लिखा हुआ था euphoria of festivals vocal for local. तो इन सब चीज़ों की बात की गई थी कि दीपावली के दौरान आप किन चीज़ों को यहाँ पर उठा करके यूज़ कर सकते हो, मतलब आ, आ, कह सकते हैं कि इंडिजीनियस यूज़ कीजिए, आप स्वदेशी चीज़ों को यूज़ कीजिए, वो चीज़ें यहाँ पर दी गई थी। मैंने उस चीज़ को थोड़ा सा इग्नोर कर दिया है, ठीक है, क्योंकि वो उस तरीके से नहीं पूछा जाएगा। लेकिन यूनियन कैबिनेट ने कुछ डिसीजंस भी यहाँ पर लिए हैं जिससे स्वदेशी चीज़ों को बढ़ाया जाए, उसको यहाँ पर देख लेते हैं। जैसे इंडिजीनियस मैन्युफैक्चरिंग के लिए आप देखें तो seven mega integrated textile region and apparel Mitra park यहाँ पर बनाने की बात हो रही है, यानी कि comprehensive textile integrated textile sector and apparel PM Mitra park यहाँ पर बनाने की बात चल रही है। टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर मित्र पार्क यहाँ पर बनाए जाते हैं। ओके, तो ये सात मित्र पार्क हैं, पाँच साल में बनाए जाएंगे अगले, और इनमें जो चौवालीस सौ करोड़ रुपए यहाँ पर लगेंगे। ओके, these park जो हैं वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल के बेस पर यहाँ पर तैयार किए जाएंगे, बाकी आपको यहाँ पर कुछ नहीं देखना। ओके, ग्रीन फील्ड भी होंगे, ब्राउन फील्ड भी होंगे, और जो आपकी इंडियन कंपनीज़ हैं उनको ग्लोबल लेवल पर बढ़ाए जाने के लिए ये सब काम किए जाएंगे। The scheme जो है वो पांच विज़न पर है, फाइव एफ विजन्स उनको कहते हैं। Farm to fibre, fibre to factory, factory to fashion, fashion to foreign, to benefit various sectors. तो इस तरीके से पांच यहाँ पर आपके हो गए, farm, fibre, factory, fashion, foreign, ठीक है। तो फाइव एफ के बेस पर आपका जो टेक्सटाइल सेक्टर है उसमें इम्प्रूवमेंट की बात की जा रही है। उसके अलावा हम यहाँ पर देखें तो यूनियन गवर्नमेंट ने, यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है प्रोडक्टिविटी बेस्ड बोनस यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा। 78 डे सैलरी के बराबर ये आपका जो है वो बोनस होगा, और ये सभी eligible non gazetted railway employees को देने की बात चल रही है, ठीक है। तो इसके लिए दो हज़ार दो सौ करोड़, दो हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पर जो है वो रेलवे अकाउंट में यहाँ पर ट्रांसफ़र भी किए गए हैं, ताकि वहाँ से जो नॉन गजेटेड रेलवे एम्प्लॉयज़ हैं उनको यहाँ पर भेजे जा सकें। ऐसा जो डिपार्टमेंट है पहला बना रेलवे जिसमें इस तरीके की सुविधाएं जो प्रोडक्टिविटी बेस्ड बोनस है वो प्रोवाइड किया जा रहा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देखिए कि ये जो बोनस होगा ये बराबर होगा अठहत्तर दिन की सैलरी के, ओके, और इस तरीके से ये चीज़ें यहाँ पर मदद करेंगी। यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है affiliation of hundred government and private school with the Sainik school society. The move enables admission of five thousand students in class six. तो हंड्रेड गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूल्स का सैनिक स्कूल्स के साथ एक तरीके से एफिलिएशन जो है वो यहाँ पर अलाउ कर दिया गया है, ओके।
तो ये सब जो टारगेट्स हैं वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के हैं, उनको ध्यान में रखते हुए जो स्टूडेंट्स हैं उनको कल्चर, हेरिटेज, इन सब के साथ साथ पेट्रियोटिज्म और effective leadership, discipline, national duty सिखाने के लिए सैनिक स्कूल के साथ उनको टाई अप किया गया है। ओके, तो इतनी न्यूज़ आपको पता होनी चाहिए थी। उसके बाद the cabinet approve the nutrient nutrient based subsidy rates. तो जो आपकी N B S subsidy rates यहाँ पर हैं फॉस्फेटिक और पोटेशिक फर्टिलाइजर्स के लिए, उनको डिसाइड किया गया फॉर द ईयर 2021-22 के लिए। Okay, under it there will be a subsidy of, ये अमाउंट याद रखने की ज़रूरत नहीं है, राबी हार्वेस्ट क्रॉप के लिए यहाँ पर लॉन्च किया गया और साथ ही साथ जो आपके फॉस्फेटिक और पोटेशिक फर्टिलाइजर्स थे उनके लिए भी सब्सिडाइज प्राइस यहाँ पर लॉन्च किया गया। ओके, तो ऐसे सब छोटी छोटी न्यूज़ है, ये ज़रूरी नहीं है, ये ज़रूरी है कि ये एन बी एस होता क्या है, न्यूट्रिएंट बेस्ड सब्सिडी क्या होती है। ओके, ये चीज़ें पता होनी चाहिए। उसके बाद दो नए प्रोग्राम लॉन्च किए गए, other important decisions of the union cabinet and its impact. तो स्वच्छ भारत मिशन अर्बन यहाँ पर उसको एक्सटेंड किया गया, उसका दूसरा फेज़ यहाँ पर लॉन्च किया गया, स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0 यहाँ पर लॉन्च किया गया और अमृत 2 यहाँ पर लॉन्च किया गया। ठीक है, तो ये दोनों मिशन जो हैं वो यहाँ पर चल रहे थे, स्वच्छ भारत मिशन अर्बन और अमृत मिशन यहाँ पर था। इनकी डेडलाइन को पाँच पाँच साल के लिए यहाँ पर बढ़ाया गया 2025-26 तक के लिए। ठीक है, तो इसके अंदर अगर हम देखें तो आप देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि मोस्ट ऑफ द सिटीज़ जो इंडिया के अंदर हैं उनकी अपनी हिस्ट्री और उनकी हेरिटेज रही है, लेकिन उसके साथ साथ बहुत ज़्यादा दिक्कतें like dirt, garbage, water logging, inadequate road facility देखने के लिए मिल रही है। तो इस तरीके से यहाँ पर वर्क जो है वो नहीं होगा। तो ये जो गैप यहाँ पर आपका सिटीज़ के बीच में रह गया है, इसको कम करने के लिए पीएम मोदी ने अमृत जो विज़न है वो यहाँ पर लॉन्च किया। अमृत का नाम फुल फॉर्म है Atal mission for rejuvenation and urban transformation, ये उन्होंने यहाँ पर लॉन्च किया। एंड स्वच्छ भारत मिशन भी उन्होंने यहाँ पर लॉन्च किया। ओके, इन दोनों मिशन के ज़रिए जो गांव है, जो आपका अर्बन एरिया है, सॉरी, ठीक है, उस अर्बन एरिया के अंदर स्वच्छता का पूरा ध्यान रखा जाएगा, वाटर की सुविधाएं प्रोवाइड की जाएंगी वगैरह वगैरह चीज़ें इसके अंदर में हैं। ओके, तो द जर्नी ऑफ अमृत 2015 में शुरू हुई और इसको अब जो है वो बढ़ा दिया गया है और अमृत 2.0 के नाम से लॉन्च किया गया है। तो 2015 में पाँच साल के लिए शुरू किया गया था और 2020 में ख़त्म, फिर पाँच साल के लिए शुरू किया गया 2025 तक। ठीक है, तो इस तरीके से काम आपका यहाँ पर हुआ और इन द सेम वे हमने स्वच्छ भारत मिशन अर्बन भी 2.0 लॉन्च किया है। ओके, तो ये इसकी फुल फॉर्म आप यहाँ पर याद रखेंगे। अमृत मिशन का लक्ष्य आपको पता होना चाहिए, दोनों के लक्ष्य अलग-अलग हैं। जो आपका Atal mission for rejuvenation and urban transformation है, उसका लक्ष्य है कि ईज़ ऑफ लिविंग, सिटीज़ के अंदर जो रहने की सुविधाएं हैं वो आसान आसान हो जाएं, इसके लिए अमृत मिशन लॉन्च किया गया था। और Now it is time to expand the facilities in the cities for the quality of life with Swachh Bharat. और इसी के चलते स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0 और अमृत जो योजना है 2.0 उन दोनों को एक अक्टूबर से लॉन्च किया गया पीएम के द्वारा। ठीक है, स्वच्छ भारत मिशन का लक्ष्य आपको पता ही है कि इंडिया को ओपन डेफिकेशन फ्री हमें यहाँ पर बनाना है, साथ ही साथ इसको मास मूवमेंट और पीपल्स मूवमेंट भी हमें बनाना है। ओके, ये सब काम यहाँ पर किए गए, ये सब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। पहले क्या था ये देखिए, ये आपको बताया जा रहा है स्वच्छ भारत मिशन के बारे में। और स्वच्छ भारत मिशन में पहले क्या था, इन द ईयर 2014 यहाँ पर लॉन्च किया गया था आपका स्वच्छ भारत मिशन। गांधी जी की बर्थ एनिवर्सरी पर यहाँ पर लॉन्च किया गया था 2014 में। हमने कहा था अगले पाँच साल यानी 2019 तक हम ओपन डेफिकेशन फ्री हो जाएंगे और हम हो गए। ठीक है, इसके लिए हमने बहुत सारे पब्लिक टॉयलेट्स यहाँ पर बनाए। ओके, और बहुत सारी सिटीज़ में बनाए। और यहाँ पर आप देखोगे कि when the country took a place cleanliness become a mass movement. और हमने जो स्वच्छता है उसको मास मूवमेंट यहाँ पर तैयार किया। दस करोड़ टॉयलेट्स हमने यहाँ पर बनाए, एक्चुअली इलेवन करोड़ का डाटा यहाँ पर दिया गया था। और इसमें जो है वो काफ़ी सारे पैसे भी यहाँ पर लगे। इंडिया ने इस चीज़ को बहुत सारे पैसे सेव भी किए, क्योंकि उससे फिर जो बीमारी आती है हेल्थ केयर सेक्टर में, वो हेल्थ केयर सेक्टर का जो बर्डन है वो वहाँ से कम हुआ। ठीक है, तो ओपन डेफिकेशन फ्री इंडिया यहाँ पर हुआ। ठीक है, ये पहले की बता रहे हैं, बिफोर उससे पहले यानी कि S B M two point zero को लॉन्च करने से पहले क्या हुआ उसके बारे में बताया जा रहा है। ओके, सिटीज़ जो हैं वो एक दूसरे से कम्पीट की और हमने देखा कि हमने किस तरीके से जो स्वच्छता सर्वेक्षण है उसको भी यहाँ पर लॉन्च किया और हेल्दी कंपटीशन को बढ़ावा देते हुए ये सब काम हमने यहाँ पर किए। वेस्ट प्रोसेसिंग का काम भी इसके अंदर में यहाँ पर किया गया। Source segregation, door to door garbage, ये सब काम के ज़रिए हमने और स्वच्छ भारत मिशन के ज़रिए इंडिया को ओ डी एफ यानी ओपन डेफिकेशन फ्री यहाँ पर बनाया। अब क्या करेंगे नए मिशन के अंदर, तो नए मिशन के अंदर आप देखें सिटीज़ को जो है वो गार्बेज फ्री बनाया जाएगा। ओके, इसके लिए हम 3.5 लाख नए कम्युनिटी इंडिविजुअल टॉयलेट्स भी यहाँ पर बनाएंगे। साथ ही फुल्ली लिक्विड बेस्ड मैनेजमेंट भी शुरू किया जाएगा ऐसी सिटीज़ में जिनकी पॉपुलेशन एक लाख से कम है उसके अंदर। ठीक है, इसके अलावा जो आपका कंटेमिनेटेड या फिर ब्लैक वाटर है उसको यहाँ पर हम उसके मैनेजमेंट के लिए काम करेंगे। ओके, और ऐसी सिटीज़ जो कि अमृत के अंदर यहाँ पर कवर नहीं थी उनको अब स्वच्छ भारत मिशन के ज़रिए पूरा किया जाएगा। ओके, हम ओ डी एफ प्लस को बनाए रखने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ O D F plus plus को भी बनाए रखने की कोशिश करेंगे। O D F plus, O D F plus plus का मतलब यही है कि जो ओपन डेफिकेशन फ्री आप हो गए हो, कहीं लोग वापस जो है वो पटरी पर ना आ जाएं, ओपन डेफिकेशन फ्री का स्टेटस बना रहे, उसके ज़रिए ये काम यहाँ पर किया जाएगा। जो भी सिटीज़ ऐसी होंगी जहाँ पर ये चीज़ें कायम रहेंगी, O D F plus, O D F plus plus कहीं जाएंगी। ठीक है, उसके अलावा सॉलिड वेस्ट का segregation from the source, hundred percent disposal of solid waste, ये हमारा टारगेट है इसके अंदर, याद रखना हंड्रेड परसेंट। ओके, साथ ही साथ जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है उसको बंद करने की बात हो रही है और फैसिलिटीज़ फॉर प्रोसेसिंग वेस्ट उसको भी बढ़ाने की बात हो रही है। तो वेस्ट प्रोसेसिंग की यहाँ पर बात चल रही है। साथ ही साथ एयर पॉल्यूशन कम करने की भी बात है यहाँ पर, ऐसी सिटीज़ में जिसमें पाँच लाख से कम की पॉपुलेशन है, इतना माइन्यूट नहीं पढ़ना। ओके, स्पेशल अटेंशन दिया जाएगा for the personal protective equipment PPE along with the skill development of the employees, ताकि सैनिटेशन और वेस्ट मैनेजमेंट का ध्यान रखा जा सके। ओके, और हमारा जो ये स्वच्छ भारत मिशन 2.0 है ये बेस होगा ऑन थ्री आर, यानी कि रिड्यूस, रीयूज़ और रिसाइकिल पर फोकस होगा। हम जो अर्बन सॉलिड वेस्ट होगा उसकी साइंटिफिक मैनेजमेंट करेंगे, साइंटिफिक प्रोसेसिंग यहाँ पर करेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से इफेक्टिव सॉलिड मैनेजमेंट हम यहाँ पर करने की बात कर रहे हैं। उसके अलावा मिशन अमृत 2.0 लॉन्च किया गया। इसमें पहले क्या होता था और अब क्या होता है यही दिया गया है। तो Atal mission for renewable energy and transformation 25 जून 2015 में ये चलाया गया था और 500 सिटीज़ जो है वो कवर की गई। इसके अंदर लगभग 60% ऑफ अर्बन पॉपुलेशन पूरे इंडिया की इसके अंदर कवर कर ली गई। ओके, तो ऑल सिटीज़ जिनकी पॉपुलेशन एक लाख से कम की थी इस मिशन के अंदर में कवर की गई। और the main thrust of the mission is on piped water supply and sewage and septic management in cities. Cities के अंदर जो सीवेज और सेप्टिक मैनेजमेंट के लिए यहाँ पर काम करना था। साथ ही साथ ड्रेनेज सिस्टम अच्छे होने चाहिए, अर्बन ट्रांसपोर्ट नॉन मोटराइज्ड होने चाहिए, ग्रीन स्पेसेस होने चाहिए लाइक पार्क वगैरह वहाँ पर बने हुए होने चाहिए। ओके, तो इसके लिए काफ़ी ज़्यादा जो मनी है वो यहाँ पर दिया गया, याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो ये चीज़ यहाँ पर आप याद रखोगे। डोमेस्टिक वाटर सप्लाई के लिए वन करोड़ टैप कनेक्शंस भी यहाँ पर दिए गए। सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स का भी पूरा ध्यान रखा गया। ओके, कि कितनी जो म्यूनिसिपल लिक्विड वेस्ट है या फिर वो सब वेस्ट वगैरह वो कितना यहाँ पर ट्रीट किया जा सकता है। ओके, तो वही है कि जो इश्यूज़ हैं अर्बन सिटीज़ के अंदर like water logging, increasing parks, green spaces, इन सबको प्रमोट करना, promoting non motorised urban transport, ये अमृत के अंदर में थे। तो अब इसके अंदर में और काम किए जाएंगे। अब हम क्या है कि जो सैंतालीस सौ नए टाउन यहाँ पर चूज़ किए गए हैं उनको वाटर सेफ बनाएंगे। ठीक है, अर्बन एरिया की जो वाटर नीड है उसको पूरा करेंगे, जो वाटर बॉडीज़ हैं उनको रिजुविनेट करेंगे, बेटर मैनेज रिजर्वोयर, रिजर्वोयर जो है उनको मैनेज करेंगे, वेस्ट वाटर को रिट्रीट करेंगे। ओके, तो इस तरीके से हम सर्कुलर इकोनॉमी को जो है वो प्रमोट करेंगे in the water sector. Okay, Amrut 2.0 का एम ये भी है कि 100% coverage of water supply all household के अंदर हो जानी चाहिए। टोटल देखें सैंतालीस सौ लोकल अर्बन बॉडीज़ हैं और उसके अंदर टू करोड़ अर्बन हाउस होल्ड हैं, उनको टैप वाटर कनेक्शन भी प्रोवाइड करने हैं। ओके, ये भी यहाँ पर जो है वो डाटा है।
तो ये डाटा नहीं पढ़ना। Under this principle of circular economy जो है वो अडॉप्ट किया जाएगा। जैसा कि मैंने बताया कि सर्कुलर इकोनॉमी जो है वो बेसिकली तीन चीज़ों पर यहाँ पर फोकस करती है और वो तीन चीज़ें यही हैं, रिड्यूस, रीयूज़ और रिसाइकिल। ठीक है, तो इन चीज़ों पर फोकस करते हुए हमें यहाँ पर काम करना है। It will provide hundred percent coverage of sewage and septic in five hundred Amrut cities. तो 500 सिटीज़ के अंदर 100% सेप्टिक ट्रीटमेंट यहाँ पर होना चाहिए, उसके ऊपर ये स्पेशल फोकस करता है अमृत 2.0। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखो। इससे जो है वो लगभग 10 करोड़ लोगों को फ़ायदा होगा। अर्बन वाटर बॉडीज़ वो अच्छी होंगी, फ्रेश वाटर की सप्लाई यहाँ पर मिलती रहेगी। ठीक है, रिसाइकलिंग और रीयूज़ पर भी ध्यान देना है जो कि सर्कुलर इकोनॉमी का पार्ट है, और ये सब चीज़ें याद रखनी है। उसके अलावा जल जीवन मिशन ऐप भी लॉन्च किया गया। जल जीवन मिशन ऐप लॉन्च किया गया और जल जीवन कोष भी यहाँ पर लॉन्च किया गया। ये राष्ट्रीय कोष है और इस कोष को बनाया गया है department of drinking water and sanitation, ministry of Jal Shakti के अंदर में। इस कोष के ज़रिए जो है वो आपका पैसा जो है वो खर्च किया जाएगा टैप वाटर कनेक्शन प्रोवाइड करने के लिए। ठीक है, जो पीने के पानी की जो स्वच्छ पीने का पानी यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया जाता है हर घर जल के अंतर्गत। जल जीवन मिशन का लक्ष्य है 2024 तक पीने के पानी की, स्वच्छ पीने के पानी की जो है वो टंकी यहाँ पर अवेलेबल होनी चाहिए। तो उसके लिए काम यहाँ पर किया गया है, कोष यहाँ पर तैयार किया गया है। साथ ही ऐप भी बनाया गया है, ऐप के फीचर वगैरह जानने की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा कुछ लीडर्स और उनके बारे में भी दिया गया है। जैसे कि हम यहाँ पर देखने की कोशिश करते हैं कि पहले जो लीडर हैं वो हैं बिपिन चंद्र पाल। बिपिन चंद्र पाल आपके फेमस हैं, जैसे लाल बाल पाल आप यहाँ पर बोलते हो, तो लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल जी की हम बात कर रहे हैं, तीनों की फ़ोटो यहाँ पर दी गई है। ओके, बिपिन चंद्र पाल जी के बारे में अगर हम यहाँ पर जानें तो लाल बाल पाल के अंदर में ये यहाँ पर आते हैं, आपको पता होगा, father of revolutionary ideas in India इनको यहाँ पर कहा जाता है। ठीक है, और ये जो है वो आपके ब्रह्म समाज से जुड़े, ब्रह्म समाज से और भी लीडर जुड़े हुए थे लाइक केशव चंद्र सेन एंड शिवनाथ शास्त्री, इनके भी ये एलाइज यहाँ पर रहे और सभी ने मिलकर के ये ब्रह्म समाज के साथ एसोसिएटेड यहाँ पर रहे। ओके, तो जब बंगाल का पार्टीशन यहाँ पर हुआ तो रिवोल्यूशनरी ग्रुप जो कि लाला लाजपत राय के साथ बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल तीनों का ये अपना एक ग्रुप लाल बाल पाल का फॉर्म हुआ जब यहाँ पर बंगाल विभाजन हुआ। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। इन्होंने साथ मिलकर के ब्रिटिश गुड्स को बायकॉट करने की बात कही। जब ब्रिटिशर्स ने इनको अरेस्ट किया बाल गंगाधर तिलक को 1907 के अंदर, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक की बात कर रहा हूँ, तो बिपिन चंद्र पाल जो है वो इंग्लैंड गए और इंग्लैंड में एक फेमस बॉडी यहाँ पर काम करती थी जिसको इंडिया हाउस कहते हैं, उससे वहाँ पर ये ज्वाइन हुए। ओके, बहुत सारे न्यूज़पेपर इन्होंने चलाए लाइक परिदर्शक, वीकली न्यू इंडिया, वंदे मातरम, और इन्होंने अपना एक न्यूज़पेपर भी स्टार्ट किया स्वराज। ठीक है, तो स्वराज न्यूज़पेपर यहाँ पर इन्होंने स्टार्ट किया। इनके जो आइडियाज़ हैं वो आज भी यहाँ पर वर्क करते हैं, like idea of Swadeshi, poverty alleviation and education. Government इन तीनों इश्यूज़ पर जो है वो अलग-अलग जो प्रोग्राम्स है वो यहाँ पर चलाती है।
ओके, तो Bipin Chandra Pal did a lot of work for Swadeshi, poverty alleviation and education. He also brought out several newspaper during the life time. ठीक है, तो ये तीनों चारों पॉइंट जो भी यहाँ पर बताए गए उनको आप यहाँ पर याद रखिएगा। उसके बाद बात करते हैं वासुदेव बलवंत फड़के जी के बारे में, who made the life difficult for the British. तो वासुदेव बलवंत फड़के जी के बारे में अगर हम यहाँ पर देखें तो इनका ओपिनियन था स्वराज का, इनका भी अपना ओपिनियन था कि स्वराज हमें यहाँ पर हासिल करना है और जितनी भी बुराइयाँ ब्रिटिश समाज के अंदर में हैं उनसे छुटकारा पाने के लिए ये एकमात्र रामबाण तरीका है स्वराज। ठीक है, तो ये चीज़ इन्होंने यहाँ पर बनाई। फड़के जो हैं वो कहे जाते हैं कि ये फर्स्ट रिवोल्यूशनरी वॉरियर्स थे ऑफ इंडिया, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भी यहाँ पर उभर करके आए। और ये जो है वो बेसिकली आप देखें तो महादेव गोविंद राणा जी से काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस यहाँ पर थे और इन्होंने ऑर्गेनाइज़ की ट्राइबल आर्मी और डिक्लेयर किया एक rebellion against the British in 1879। Okay, तो ये चीज़ यहाँ पर आपको ध्यान में रखनी है। अच्छा, ये जो है अगर हम इनकी बात करें बलवंत वासुदेव फड़के जी के बारे, वासुदेव बलवंत फड़के जी के बारे में, तो ये जो है वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद कोई बड़ा विद्रोह हुआ तो वो इन्हीं के कारण यहाँ पर हुआ और ये विद्रोह था ट्राइबल रिवोल्ट जो कि 1879 के अंदर यहाँ पर हुआ, आप देख सकते हो यहाँ पर। ठीक है, तो 1879 में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद कोई बड़ा विद्रोह पहली बार हुआ, फर्स्ट रिवोल्यूशनरी वॉरियर जो कि अठारह सौ सत्तावन के बाद में हुआ, वो इनका ही यहाँ पर लॉन्च किया हुआ था। ब्रिटिशर्स ने इनके ऊपर अवार्ड भी रखा पचास हज़ार रुपये का कि इनको पकड़ करके लाने का अवार्ड दिया गया। दूसरे थे रणजीत सिंह, इन्होंने पावरफुल सिख एम्पायर यहाँ पर जो है वो बनाया और इनको शेर पंजाब कहा जाता है, इनको लायन ऑफ द पंजाब भी कहा जाता है और एक स्ट्रॉन्ग पंजाब यूनाइटेड प्रोविंस इन्होंने यहाँ पर तैयार किया। ब्रिटिशर्स यहाँ पर नहीं घुस पाए, ठीक है, एक सीमा तक इन्होंने उन सभी को काबू में रखा। अपॉन हिज बर्थ इनके पेरेंट्स ने इनका जो नाम है वो बुद्ध सिंह रखा, लेकिन जब इन्होंने अपनी पहली लड़ाई जीती तो इनका नाम जो है वो यहाँ पर रणजीत रख दिया गया। ठीक है, उसके बाद इनकी जो आँख है, एक स्मॉल पॉक्स के कारण इनकी लेफ्ट आई भी यहाँ पर जो है वो ख़राब हो गई थी। इन्होंने ये भी कहा था कि गॉड ने मुझे एक ही आँख दी है, इसलिए मैं Hindus, Muslim, Sikh, Christian, rich, poor सभी को एक ही नज़र से यहाँ पर देखता हूँ, इक्वली देखता हूँ। ठीक है, तो इक्वली देखने का मतलब है कि टॉलरेंस अमंग द रिलीजन्स ये यहाँ पर फॉलो करते थे। अप्रैल 1801 में रणजीत सिंह जो है वो पंजाब के महाराज बने और इन्होंने एट द सेम टाइम जो हरमिंदर साहिब है उसको गोल्डन टेम्पल के अंदर भी कन्वर्ट किया और गोल्ड से उसको यहाँ पर कवर करके ये काम उन्होंने यहाँ पर किया। ठीक है, तो the credit for the new look Golden Temple goes to the Ranjit Singh. Okay, तो ये सारे पॉइंट याद रखो। फिर बात करते हैं कुंवर सिंह जी के बारे में, who led the revolution even the age of 80। तो कुंवर सिंह जो है वो आपके इंडिपेंडेंस की पहली वॉर यानी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भी यहाँ पर थे।
स्किल वॉरियर थे, ओके, और ब्रिटिशर्स के खिलाफ यहाँ पर जगदीशपुर जो जगह है आपकी बिहार के अंदर, वहाँ से ये जो है वो आ, जो है वो कार्य कार्यविधि यहाँ पर लागू करते थे। As a child he was more interested in horse riding and had a master in guerrilla warfare. Guerrilla warfare में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट इनका यहाँ पर था। It is believed that in the jungles of Jagdishpur lived a saint named Bansuriya Baba. इस नाम से एक सेंट वहाँ पर रहते थे। उन्होंने कुंवर सिंह को पेट्रियटिज्म और इंडिपेंडेंस की भावना को सिखाया, ठीक है। तो ये सब काम थोड़े थोड़े से इनके यहाँ पर याद आपको रखने हैं, okay. The stories of his bravery आज भी यहाँ पर सुनाई जाती हैं बिहार के अंदर, ओके। और इन वन इंसिडेंट इनके हाथ में बुलेट लग गई और गोली लगने की वजह से जो है वो इनकी जो मौत यहाँ पर हो गई, ठीक है। दूसरे यहाँ पर आ जाते हैं आपके कालोजी नारायण राव। और कालोजी नारायण राव के बारे में अगर हम यहाँ पर देखें तो इनको फेमसली जो है वो कालोजी भी कहा जाता था, कलना कालोजी नारायण राव इसको यहाँ पर प्रजा कवि के नाम से भी जाना जाता था, यानी पोएट ऑफ द पीपल. तो बेसिकली ये एक पोएट भी थे, एक सोशल एक्टिविस्ट भी थे, एक फाइटर भी यहाँ पर ये रह चुके थे, ठीक है। तो इन्होंने जो है वो वर्क किया, ये कर्नाटक में पैदा हुए और निज़ाम का शासक उस समय पर था, चल रहा था, तो निज़ाम के अगेंस्ट यहाँ पर इन्होंने मास मूवमेंट जो है वो लॉन्च किया, okay. Throughout his life he struggled for the oppressed and marginalised section of the society. तो सोसाइटी के जो मार्जिनलाइज्ड लोग थे उनके लिए भी इन्होंने यहाँ पर काम किया, ओके। और आर्य समाज से भी जुड़े हुए थे, तो ये चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं, ओके। तो ये सब इनके बारे में थोड़ा सा आप यहाँ पर याद रखोगे। बात करते हैं आचार्य ऑफ डेमोक्रेसी की, जे बी कृपलानी जी की बात हम यहाँ पर करेंगे। और जे बी कृपलानी जी के बारे में अगर हम जानने की कोशिश करें तो एट प्रेजेंट आचार्य जे बी कृपलानी के जो आइडियाज़ हैं वो प्रेजेंट में भी यहाँ पर लागू हैं। और इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो है वो प्रेसिडेंसी भी की स्वतंत्रता के समय पर। तो ये चीज़ भी आपसे पूछी जा सकती है कि स्वतंत्रता के समय पर ये सब I I N S I N C Indian National Congress की प्रेसिडेंसी किसने की, ओके। तो ये चीज़ भी यहाँ पर है। जे बी कृपलानी इनका पूरा पूरा नाम जो है वो आपको मिल जाएगा, जीवात्रम भगवान दास कृपलानी इनका पूरा नाम था, ओके। स्कूलिंग वगैरह कहाँ से की इतना नहीं पढ़ना, ठीक है। और अप्रैल फिफ्टीन नाइनटीन सेवनटीन जब महात्मा गांधी जी जो है वो सत्याग्रह के लिए, चंपारण सत्याग्रह के लिए यहाँ पर जा रहे थे, तो मुजफ्फरपुर रेलवे स्टेशन पर गांधी जी को लेने के लिए जे बी कृपलानी जी ही गए थे और एट द मिड नाइट इन्होंने इनको वहाँ से रिसीव किया था, ठीक है। और उसके बाद ये इनके इन्फ्लुएंस में आए और बहुत सारी जगहों पर इन्होंने यहाँ पर वर्क किया। गांधी जी द्वारा जो गुजरात विद्यापीठ यहाँ पर सेटअप की गई थी, उसके यहाँ पर ये जो है वो आप देखें कि प्रिंसिपल भी रहे, ठीक है, 1920 से लेकर के 27 तक, वहाँ पर ही इनको जो है वो आचार्य की उपाधि प्रदान हुई, ठीक है। From here Acharya was added to his name. Okay, तो इनकी वाइफ थी, इनकी वाइफ का नाम था सुचेता कृपलानी, जो कि उत्तर प्रदेश की पहली वुमेन चीफ मिनिस्टर यहाँ पर बन करके आई। और क्विट इंडिया मूवमेंट हो, दांडी यात्रा हो, सिविल डिसोबीडिएंट हो, सभी में इन्होंने यहाँ पर साथ मिलकर के काम किया। ओके, और लोकसभा में काफ़ी एक्टिव रहे। आप देख सकते हो कि बावन, सत्तावन, तिरसठ, सड़सठ की लोकसभा में चार बार इलेक्टेड हुए। अलग अलग पार्टी बनाई इन्होंने, पार्टी यहाँ पर बनाई किसान मजदूर प्रजा पार्टी। ओके, इस पार्टी को बाद में सोशलिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के साथ मर्ज कर दिया और एक नई पार्टी यहाँ पर लाई, प्रजा सोशलिस्ट पार्टी। ओके, और इसके ज़रिए वो लोकसभा में भी काफ़ी एक्टिव यहाँ पर थे। ओके, तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए। तो ये हमारी जो है वो लास्ट स्लाइड है और इतना मैगज़ीन के अंदर से काम का निकलता है। देखिए पेज जो आपका ये आपका कवर पेज है, इसको देख करके लगता है कि मैगज़ीन के अंदर कुछ नहीं होगा, लेकिन फिर भी जो वीडियो है वो आधे घंटे से ऊपर की यहाँ पर हो गई और कुछ भी इररिलेवेंट नहीं पढ़ाया जाता, ठीक है। तो ये कवर देख करके मत आइए कि दिवाली की बातें अंदर हो रही होंगी, नहीं थी ज़्यादा, ठीक है। तो ये सब बातें आपको पता होनी चाहिए। इसी के साथ वीडियो एंड करते हैं। Thanks for watching, take care.